Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। बहुत ही इंतज़ार हम लोग करते रहते हैं कि कौन सा नया वीडियो आएगा, कौन सा नया वीडियो आएगा। तो आज हम जो लेकर आए हैं वो हमारी नई बुक, यानी कि हमारी हिंदी की पूरक पुस्तिका है वितान भाग एक। ये वीडियो हमारा है class 11th की हिंदी कोर की बुक है वितान भाग एक, उसका है प्रथम अध्याय, Bhartiye Gaayikaon Mein Bejod Lata Mangeshkar. इस पार्ट में लता मंगेशकर के गायन, व्यक्तित्व, सभी कुछ के बारे में बड़े अच्छे से हमको समझाया गया था। हम सभी ये सारी चीज़ें समझ चुके थे। तो फिर आज क्या करेंगे, आज हम करने वाले हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, अर्थात कि हम इस चैप्टर को के जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उनको फटाफट समझेंगे और कुछ क्वेश्चन आंसर्स जो हमने अभी तक नहीं किए, यानी कि हमारे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस तो कंप्लीटेड हैं, लेकिन तो फिर यहाँ पर यहाँ पर हम वो क्वेश्चन करेंगे जो हमने अभी तक नहीं पढ़े लेकिन चैप्टर से रिलेटेड हैं, तो उनको भी ध्यान से देखिए। भाई जितने हम क्वेश्चन करते जाते हैं तो हमारी प्रैक्टिस होती जाती है ना कि भाई एक आंसर ऐसे लिखा जाएगा, ये आंसर लिखा ले जाएगा, इस तरीके से हम इसको करते जाएंगे। तो चलिए फटाफट इस चैप्टर को समझ लेते हैं कि क्या है इसमें। लता एक विलक्षण गायिका, हम सभी लता मंगेशकर से अच्छी तरह परिचित हैं, बहुत ही विलक्षण गायिका रही हैं वो। तो उनका मतलब गायन कैसा रहा, क्या है उनके बारे में कुछ लेखक बताता है कि बरसों पहले वह बीमार था, तब एक दिन उसे रेडियो पर एक अद्वितीय स्वर सुनाई दिया। यह स्वर उसके अंतर्मन को छू गया। गाना समाप्त होने पर गायिका का नाम लता मंगेशकर बताया गया। अब वो कब उन्होंने पहली बार लता मंगेशकर के गीत को सुना, उनकी आवाज़ को सुना, वो बता रहे हैं कि रेडियो पे पहली बार उन्होंने इसको सुना था। नाम सुनकर वह हैरान रह गया। लेखक को प्रसिद्ध गायक दीनानाथ मंगेशकर की अजब गायिका का दूसरा रूप उनकी बेटी की कोमल आवाज में सुनने को मिला। यह शायद बरसात फिल्म से पहले का गाना था। तो इन्हों आप सभी को पता है कि उनके पिताजी दीनानाथ मंगेशकर भी बहुत ही प्रसिद्ध गायक रहे और उनकी वही गायिका उनकी बेटी में भी आया गानपन और बहुत ही सुरीली मधुर आवाज़ थी। और ये जो गीत उन्होंने अभी रेडियो पे सुना, ये बरसात से पहले का, बरसात फिल्म से उससे पहले का गीत था। लता से पहले प्रसिद्ध गायिका नूरजहां का चित्रपट संगीत में अपना दबदबा था। अर्थात कहने का मतलब जब लता मंगेशकर आई तो उससे पहले नूरजहां जो है वो बहुत ही फेमस गायिका हुआ करती थी, वो भी चित्रपट संगीत यानी कि फिल्मी सॉन्ग्स के लिए। परंतु लता उससे आगे निकल गई। कला के क्षेत्र में ऐसे चमत्कार बहुत ही कम होते हैं जैसे प्रसिद्ध सितार वादक विलायत खां अपने सितार वादक पिता की तुलना में बहुत आगे निकले। तो कहने का तात्पर्य है पिता से आगे पुत्र या बेटी निकल जाए, ऐसा जो है कला के क्षेत्र में बहुत कम होता है। तो जैसा यहाँ पर देखा कि दीनानाथ मंगेशकर से कहीं ज्यादा जो है आगे निकली उनकी पुत्री। उसी तरीके से उन्होंने सितार वादक विलायत खां के बारे में बताया कि उनसे ज्यादा कहीं जो है आगे निकले उनके पुत्र की तुलना बताई।
लेखक मान का मानना है कि लता के बराबर की गायकी कोई कोई नहीं हुई। मतलब आज भी हम लोग देखें तो जो उनके गले में जो सुरीलापन था, लय ताल पे जो उनकी पकड़ थी, वो आज भी किसी के अंदर नहीं है। लता मंगेशकर मतलब लता मंगेशकर, उनके जैसा गाना कोई नहीं गा सकता। लता ने चित्रपट संगीत को अत्यधिक लोकप्रिय बनाया। आज बच्चों के गाने का स्वर बदल गया है, यह सब लता के कारण संभव हुआ। चित्रपट संगीत के विविध प्रकारों को आम आदमी समझने लगा है तथा गुनगुनाने लगा है। लता ने नई पीढ़ी के संगीत को संस्कारित किया है तथा आम आदमी में संगीत विषयक अभिरुचि भी पैदा करने में योगदान दिया। अब भाई चित्रपट संगीत तो सभी सुनते थे, लेकिन लोगों में इसका इंटरेस्ट लता के गानों से ज्यादा जागा, क्योंकि भाई हम लोग जब फिल्मी संगीत सुनते थे तो गुनगुनाते थे, सब कुछ होता था, मगर बेसुरे तरीके से चीजें होती थी। लेकिन जब लता के संगीत में आया तो लोगों के गाने में भी सुर आ गया, मतलब उसे बच्चों ने जब कॉपी करके गाना शुरू किया तो उसको भी पूरी तरीके से सुर में वो लोग गा रहे थे। फिर उसी तरीके से आप आगे देखेंगे तो लोगों का इंटरेस्ट भी जागा, क्योंकि जब गाने इतने अच्छे हुए, फेमस हुए, तो लोगों को इंटरेस्ट जागा कि हाँ हमको भी इसमें कुछ सुनना है। लोगों ने ज़्यादा सुनना समझना शुरू किया। तो इस तरीके से चित्रपट संगीत को फेमस करने में लता का बहुत बड़ा हाथ रहा। लता के स्वर में गानपन क्या है? शास्त्रीय गान और लता के गान में से लोग लता के गान को ही अधिक पसंद करते हैं। आपको पता है ये अच्छी तरीके से कि लता मंगेशकर एक शास्त्रीय गायिका भी रही हैं। वो फिल्मी चित्रपट संगीत भी गाती रही, लेकिन शास्त्रीय गायिका मतलब कि जो है आपको जो ट्रेडिशनल सॉन्ग्स होते हैं उन्होंने उनको भी बहुत ही अच्छे से गाया हुआ है। इस कारण लता का गान पर उनका सुरीलापन एवं मस्त करने वाला स्वर है। तो मतलब शास्त्रीय संगीत हो और उससे कंपेयर किया जाए लता का गीत, लोगों ने लता के गीत को ज्यादा पसंद किया। क्यों? क्योंकि उनके गानपन में एक बहुत ही सुरीलापन था जो बहुत ही लोगों को अट्रैक्ट करता था। श्रोता को रागों से नहीं सुर सुर सुम, सुमधुर गानपान से मतलब होता है। मतलब हम ये नहीं बोलते कि वो कितना गा, कित कौन इतने लय में है, कि भाई हमको इतनी लय ताल की गान नहीं, बस हमें कि हमें सुनने में अच्छा लगना चाहिए, मीठा लगना चाहिए। अगर हमें लग रहा है तो वो हमारे लिए अच्छा है। ये गानपन लता के स्वर में शत प्रतिशत था, यही लता की लोकप्रियता का मुख्य मर्म भी बना। तो मतलब हम क्या चाह रहे हैं, हमको अब जैसे को जो गाने का ज़्यादा नॉलेज नहीं रखता, अगर वो गाना सुनेगा तो क्या होगा, कोई ऐसा गाना जो हमको बहुत सुनने में अच्छा लगे, बस मेरे लिए तो वही अच्छा गाना है। तो यही चीज़ जो थी वो लता के अंदर थी और इसीलिए वो इतनी फेमस भी हुई।
लता तथा नूर जहां की गायिका में, गायकी में अंतर। भाई लता जब आई तो उससे पहले नूर जहां बहुत फेमस थी, तो अब इन दोनों की गायकी में अंतर क्या था? नूरजहां की गायकी में जहां एक मादक उत्तान यानी नशीली ऊंची तान होती थी, वहीं लता के स्वर में एक निर्मलता होती थी। नूरजहां में एक नशीलापन था, मादकता थी, मतलब आपके अंदर कामेच्छा जागेगी वो ऐसा था। लेकिन जो है आपका क्या कहते हैं, लता जी के अगर गाने सुनोगे तो उसमें मधुरता है, निर्मलता है। तो वो उन्होंने हर तरीके का गाना गाया है, लेकिन कहने का तात्पर्य है कि उसको सुन के हमें बहुत ही अच्छा फील होता है। जबकि नूर जहां के गाना गाने में एक नशीलापन सा जो आता है वो होता था। उनमें कोमलता और मधुरता का संगम है, मानो उनका निजी जीवन इनके स्वर्ग में झलक उठता, मतलब उनके पर्सनल लाइफ उनके स्वरों में झलकती थी। ये अलग बात है कि संगीत दिग्गजों ने उनकी इस कला का भरपूर उपयोग नहीं किया। लता के गाने में एक प्रकार का नादमय उच्चारण है। उनके गीत के दो शब्दों का अंतर स्वर के आलाप से भर जाता है। मतलब वो ऐसी गायिका थी, गाते थे, लेकिन उन लोगों जो हमारे चित्रपट संगीत के जो सभी लोग थे, निर्देशक थे, गीतकार थे, उन लोगों ने उनके इनके इस हुनर का उपयोग नहीं किया। मतलब एक शब्द से दूसरे शब्द के बीच का जो गैप रहता था तो वो जो आलाप है वो उससे भर लेती थी। जैसे मेरा आना, तो यहाँ रा का जो है वो आ के साथ जुड़ जाना होता था, तो दो शब्दों के गैप जो है वो उसमें फिल हो जाया करता था। ऐसा लगता था मानो दोनों शब्द एक दूसरे में विलीन हो गए हों, मतलब उनके बीच में कोई गैप नहीं है तो आपस में मिल गए हैं। लता की यह विशेषता अनुपम है। लोग कहते हैं लता ने करुण रस के गाने बहुत अच्छे गाए। लेखक का मत इसके विपरीत है। उनके अनुसार लता ने मधुर श्रृंगार के गाने मध्य और द्रुत लय में बहुत अच्छे गाए। लेखक का मानना है कि संगीत निर्देशकों ने उनसे ऊंची पट्टी में गवा कर उनके साथ अन्याय किया। तो कहने का तात्पर्य है कि लोगों का मत है कि वो करुण रस यानी कि जो शोक गीत जहाँ पे दुख होता है वो गाने वो ज़्यादा अच्छा गाती थी। लेकिन लेखक का मत है यहाँ पर कि वो श्रृंगार रस वाले गाने यानी कि जो प्रेम से ओतप्रोत गाने होते थे उनको ज़्यादा उन्होंने गाया। तो यहाँ पर कहने का मतलब है संगीत निर्देशकों ने उन्हें बहुत ऊंची पट्टी पे यानी उनके स्वर बहुत ऊंचे गए, उसको गवा के गलत किया। अगर उसे मध्यम लय में ही रखते तो शायद उनके गानपन का सही तरीके से उपयोग कर पाते थे। शास्त्रीय संगीत और चित्रपट यानी कि फिल्मी संगीत, दो तरह का संगीत होता है, हम सभी को तो पता है। तो ये शास्त्रीय संगीत और चित्रपट संगीत क्या है, इसमें इसके बारे में लेखक का मानना है कि शास्त्रीय संगीत व चित्रपट संगीत में तुलना करना निरर्थक है, मतलब बेकार। शास्त्रीय संगीत अपनी जगह है, चित्रपट संगीत अपनी जगह है।
शास्त्रीय संगीत में गंभीरता, स्थायी भाव, जबकि चित्रपट संगीत में तेजी, लय, चपलता प्रमुखता होती है। तो शास्त्रीय संगीत में एक ठहराव होता है, एक गंभीरता होती है, भाई वो हमारा ट्रेडिशनल है। अब चित्रपट संगीत में आपको जल्दी जल्दी चीज़ों को करना है तो उसमें तेजी भी है, चपलता भी है, चंचलता भी है, सभी कुछ उसमें अंदर आ जाती है। चित्रपट संगीत में ताल प्राथमिक अवस्था का होता है और शास्त्रीय संगीत में इसका परिष्कृत रूप होता है। यानी कि अगर आप चित्रपट संगीत में देखेंगे तो ताल आपके मध्यम में लगेगा, लेकिन अगर आप शास्त्रीय संगीत में देखोगे तो वो बहुत ही परिष्कृत रूप में, यानी कि बहुत ही उच्च स्वर में जाएगा। चित्रपट संगीत में आधे तालों, आसन, आसान लय, सुलभता व लोच की प्रमुखता आदि विशेषताएं होती हैं। चित्रपट संगीत गायकों को शास्त्रीय संगीत की उच्चतम जानकारी अवश्य होनी चाहिए। लता के पास यह ज्ञान भरपूर था। लता के तीन साढ़े तीन मिनट के गान और तीन साढ़े तीन घंटे के शास्त्रीय महफिल का कलात्मक और आनंददायक मूल्य एक जैसा था। तो कहने का तात्पर्य, चित्रपट संगीत के लोगों को भी शास्त्रीय संगीत की गान परख होनी चाहिए, क्योंकि वो अगर ये चीज़ अपने चित्रपट संगीत में ले आएंगे शास्त्रीय संगीत की झलक, तो वो उच्चतम होगी। और यही चीज़ लता ने की थी, क्योंकि लता के तीन साढ़े तीन मिनट के जो फिल्म चित्रपट संगीत होते थे वो, और तीन साढ़े तीन घंटे की जो शास्त्रीय संगीत की महफिलें होती थी, उनमें कोई डिफरेंस नहीं, क्योंकि दोनों में ही वो इतनी बढ़िया थी कि आप उनमें बोल नहीं सकते कि नहीं ये ज़्यादा अच्छा है कि ये ज़्यादा। उन लोगों को उसको कर, सुनने में मज़ा आता था दोनों ही। आप चाहे चित्रपट संगीत लता का ले लीजिए, चाहे शास्त्रीय महफिलें सुन लीजिए, दोनों ही अपनी जगह एकदम उच्च थी। गायकी में लता का स्थान, हम सभी को पता है कि गायकी सर्वोत्तम रही लता की, तो क्या स्थान है। उनके गानों में स्वर, लय, शब्दार्थ का संगम होता है। गाने की सारी मिठास, सारी ताकत उनकी रंजकता यानी रिझाने की शक्ति पर आधारित होती है और रंजकता का संबंध रसिक को आनंदित करने से सामर्थ्य है। यानी कि ये जो पूरी तरीके से हम गाना जो बनता है उसके अंदर जो भी लय, ताल, रसिकता, मधुरता जो कुछ भी होता है, ये सार्थकता तब पाता है कि जो व्यक्ति सुन रहा है उसे सुनने में अगर मजा आ रहा है तब वो गाना सार्थक है। लता का स्थान अव्वल दर्जे का खा, खानदानी गायक के समान है। किसी ने पूछा क्या लता शास्त्रीय गायकों की तीन घंटे की महफिल जमा सकती हैं? लेखक उसी से प्रश्न करता है कि क्या कोई प्रथम श्रेणी का शास्त्रीय गायक तीन मिनट के चित्रपट का गाना इतनी कुशलता और रसोत्कर्षता यानी रस से भरपूर से गा सकता है? तो किसी ने उन्हें पूछा क्या वो तीन साढ़े तीन घंटे की महफिल कर सकते हैं? तो उन्होंने उल्टा वही सवाल पढ़ दिया, क्या शास्त्रीय संगीत तीन मिनट की में गा सकते हैं और वो सारी चीज़ें जो मधुरता रसता रहती है शास्त्रीय संगीत पे, क्या उसे तीन मिनट के गाने में वो लेके आ सकते हैं? तो अगर ये पॉसिबल नहीं है, लेकिन लता ने तो इस चीज़ दोनों चीज़ों में मा, मा, पूरी महारत हासिल कर रखी थी? शायद नहीं। खानदानी गवैयों ने चित्रपट संगीत पर लोगों के कान बिगाड़ देने का आरोप लगाया। लेखक का मानना है कि चित्रपट संगीत ने लोगों के कान सुधारे हैं। जो खानदानी गवैये थे यानी गीतकार थे, उन्होंने बोला कि चित्रपट संगीत जो है सुनने के बाद लोगों ने शास्त्रीय संगीत में इंटरेस्ट लेना बंद कर दिया, उनको नहीं समझ है ये लयताल की वजह से। लेकिन लेखक का मानना है कि चित्रपट संगीत ने हमारे संगीत की समझ को सुधारा है। हम एक तरीके से ना के बराबर संगीत को जानते थे, लेकिन फिल्मी संगीतों के जरिए हम संगीत को और ज्यादा समझने लगे हैं। चित्रपट यानी कि फिल्मी संगीत का महत्व। हम सभी गाने सुनते हैं, आजकल तो भाई फिल्मी गाने बहुत ज़्यादा सुनते हैं, तो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है? लेखक का मत है कि शास्त्रीय गायक असंत आत्मसंतुष्ट प्राणी है। उन्होंने शास्त्र शुद्धता को कर्मकांड की तरह तूल दे रखी है, जबकि चित्रपट संगीत ने अभिजात्य संगीत को लोगों तक पहुंचाया है। तो कहने का तात्पर्य यहाँ पर इसको इजी वर्ड में अगर हम समझेंगे तो शास्त्रीय संगीत जो लोग गाते हैं उन्होंने संगीत को कुछ ज्यादा ही इंपॉर्टेंस दे दी। कहने का मतलब है वो लय ताल सुर उसके पक्के हैं, उनकी हर एक चीज में इसका होना जरूरी है। लेकिन चित्रपट संगीत में क्या है, लोगों मतलब वहां के गायकों ने चीजों को तोड़ मरोड़ के मतलब सुनने वालों के की इंटरेस्ट के हिसाब से हमारे सामने प्रस्तुत किया। मतलब हम तीन मिनट के अंदर ये सारी चीजें कैसे हमको इंजॉय कर सकते हैं हम, वो उन्होंने यहाँ पर तोड़ मरोड़ कर अच्छी तरह पेश किया है। आज लोगों को शास्त्र शुद्ध और नीरस गाना नहीं बल्कि सुरीला और भावपूर्ण गाना चाहिए। हमें भी वही चाहिए, मतलब सुरीला होना चाहिए, जिनमें फीलिंग्स आए हमको सुनने के बाद, ऐसा गाना हमें पसंद आता है। चित्रपट संगीत का लचकदार होना ही उसकी सबसे बड़ी शक्ति है, यानी कि इसमें फ्लक्चुएशन होता है। मतलब आप देखोगे एक ही गाने में हमें दुख भी मिलेगा, खुशी भी मिलेगी, हंसी भी मिलेगी, सभी कुछ। कई गाने ऐसे हैं जिनमें हमें कई तरह की फीलिंग्स एक साथ मिलती हैं, और यही जो है फिल्मी संगीत की का प्रसिद्ध होने का सबसे बड़ा कारण भी है। चित्रपट संगीत की मान्यताएं, झंझटें, चुनौतियां अलग तरह की हैं। यहाँ नवनिर्माण की संभावनाएं बहुत संभावनाएं भी बहुत हैं। बड़े-बड़े संगीतकार शास्त्रीय रागदारी का लोकगीतों की धुनों का भरपूर उपयोग कर रहे हैं। तो मतलब इसमें जो चित्रपट संगीत है इसमें बाउंड्रीज नहीं है कि आप इसके बाहर नहीं, जबकि शास्त्रीय संगीत में बाउंड्रीज है, इसमें एक, एक लय में आप दूसरी लय को मिक्स नहीं कर सकते। लेकिन चित्रपट संगीत में हम ऐसा कर सकते हैं क्योंकि इसमें इनोवेशन करने के बहुत तरीके हैं, आपके सामने सारे रास्ते खुले हैं कि बस इतना होना चाहिए कि लोगों को पसंद आए। तो यहाँ पर चित्रपट संगीत का फेमस इसीलिए क्योंकि उसमें गुंजाइशें हैं परिवर्तन की।
वे धूप की तरह कौतुक करने वाले पंजाबी लोक गीतों का, बादल की तरह घुमड़ते राजस्थानी गीतों का, घाटियों में गूंजते पहाड़ी गीतों का, ऋतु चक्रों का, खेती से संबंधित कृषि गीतों का भरपूर उपयोग कर रहे हैं। तो मतलब आजकल के जो चित्रपट संगीत जो गा रहे हैं, जो गायक हैं, निर्देशक हैं, वो हमारे लोक गीतों, पंजाबी, राजस्थानी, अलग-अलग भाषाओं के सभी गानों को इस चित्रपट संगीत में ले रहे हैं और हमारी संस्कृति को एक तरह स्प्रेड कर रहे हैं, बता रहे हैं भाई राजस्थानी गाना शायद हम ऐसे नहीं जान पाते, लेकिन जब हमने फिल्म में सुना तो हम पता चला, पंजाबी गाने के बारे में भी तब भी हमें इतना जाना। तो मतलब हमने अलग-अलग स्टेट, अलग-अलग संस्कृतियों को इन गाने के माध्यम से जाना और परखा है। वास्तव में चित्रपट संगीत का दायरा बहुत बड़ा है, उसमें अनेक अलक्षित यानी कि जिसकी ओर ध्यान ना गया हो प्रयोग करने की गुंजाइश बनी रहती, मतलब उसमें गुंजाइश है कि हम चीजों में कुछ फेरबदल कर सकते हैं। लता चित्रपट संगीत की सम्राज्ञी, मतलब अब वो सम्राज्ञी है, मतलब उनसे ऊंचा कोई है ही नहीं चित्रपट में, ये हम सभी जानते हैं। उनके गान को अगर आप लोगों ने सुना है तो ये आपको अच्छी तरह पता होगा कि उनसे बड़ी गायिका कोई नहीं हुई। लता चित्रपट संगीत की अनभिष्ट यानी बेताज सम्राज्ञी है। अनेक गायक गायिकाओं की तुलना में उनकी लोकप्रियता सबसे अधिक है। लगभग आधी शताब्दी से वे जन मन पर छाई हुई हैं। यह एक चमत्कार है जिसे हम प्रत्यक्ष अपनी आंखों से अपने इर्द गिर्द होता हुआ देखते हैं। अगर आपसे कोई पूछे फिल्मी गायन तो आप सीधे बोलोगे लता मंगेशकर, यानी कि उनके गानपन की वजह से वो आधी शताब्दी यानी पचास, पिछले पचास सालों से वो हम सभी के जहन में छाई हुई हैं। उनके सुरीले गीत हम सभी को कहीं ना कहीं मदमस्त करते ही रहते हैं। तो ये पार्ट में जितना था हमने आपको फटाफट क्लियर अप कर दिया, जो जो उनके बारे में बताया गया था। खास तौर से यहाँ पर चित्रपट संगीत और शास्त्रीय संगीत के बारे में थोड़ा तुलनात्मक है, उसे आपको ध्यान से पढ़ना होगा। और लता मंगेशकर का जो व्यक्तित्व है, उनके गायन है, उनको आपको ठीक से समझना होगा। तो चलिए अब कुछ प्रश्न भी हम देख लेते हैं इस चैप्टर से रिलेटेड। प्रश्न संख्या एक है, चित्रपट संगीत की लोकप्रियता का क्या कारण है? तो जैसा पार्ट में हमने पढ़ा है उसी को आपको यहाँ शॉर्ट करके लिखना है। शास्त्र शुद्धता के कर्मकांड को संगीत के राष्ट्रीय गायकों ने आवश्यकता से अधिक महत्व दे रखा है, किंतु चित्रपट संगीत ने ए, संगीत को जनसाधारण के बीच पहुंचा दिया। मतलब शास्त्रीय संगीत जो है है अपनी जगह तो भाई उसका भी अपना एक महत्व है, लेकिन चित्रपट संगीत ने लोगों के घर घर तक संगीत पहुंचाया है। लोगों को केवल शास्त्र शुद्ध और नीरस गाना नहीं चाहिए, बल्कि ऐसा संगीत चाहिए जो सुनने में मधुर लगे, सुरीला व भावपूर्ण हो। ऐसा संगीत चित्रपट संगीत में ही मिलता है। आप शास्त्रीय संगीत देखोगे थोड़ी देर में बोर हो जाते हो, लेकिन जो फिल्मी संगीत होता है उसमें हमें क्यों मजा आता है? क्योंकि उसमें हर एक रस बहुत ही आसानी से भरा होता है, इसलिए हमको मजा आता है।
चित्रपट संगीत की लचकदारी ने इसे लोकप्रिय बना दिया है। क्यों बनाया? क्योंकि इसमें लचक है, आप फ्लक्चुएशन के साथ कई फीलिंग्स आप एक साथ लेकर गा सकते हैं। इस संगीत की मान्यता, मर्यादा तथा संगीत तंत्र सब कुछ निराला है, जिसने लोगों के दिलों पर अपनी छाप छोड़ी है। चित्रपट संगीत निर्देशकों ने शास्त्रीय रागदारी तथा हर क्षेत्र के संगीत का उपयोग इसमें किया है। इस संगीत के माध्यम से लोग अपने देश की संस्कृति से भी परिचित हो रहे हैं। चित्रपट संगीत को अधिक लोकप्रिय बनाने का सर्वाधिक श्रेय लता मंगेशकर को जाता है। लता मंगेशकर के स्वरों की निर्मलता, कोमलता, लोच, सुरीलेपन आदि ने लोगों को गुनगुनाने पर मजबूर कर दिया। लता के गाने देश में ही नहीं विदेशों में भी लोकप्रिय हैं। तो चित्रपट संगीत का फेमस होने का कारण ये है कि इसमें आप सभी संस्कृति और भाषाओं के गानों का समन्वय देखते हैं और ये हमारे अंदर कुछ अलग ही एक फीलिंग दिखाता है। और इस चित्रपट संगीत में ये सारी चीजें भरने का मोस्टली श्रेय लता मंगेशकर को जाता है, क्योंकि उन्होंने निर्मलता, जितनी भी सुंदरता है वो गाने के अंदर भरने की पूरी भरपूर कोशिश की और उसमें वो सफल भी हुई। और ये चित्रपट संगीत हमें अपनी ही देश की विभिन्न संस्कृतियों का परिचय, जैसे हमने बताया कि पंजाबी गाने से आप पंजाब से परिचित कराते हैं, राजस्थानी गाने राजस्थान से, गुजराती गाने गुजरात से, जो आपके लोकगीत हैं, आदिवासी संस्कृति है, हमें हर एक चीज से हमें परिचित कराता है ये चित्रपट संगीत। तो इसीलिए ये इतना फेमस हुआ। क्यों? क्योंकि ये सुनने में हमको बहुत मधुर लगता है, मगर शास्त्रीय संगीत में एक नीरसता हमको मिलती है जो हमें ज्यादा भा नहीं पाती, हमें आकर्षक नहीं लगती है। प्रश्न संख्या दो है, लता मंगेशकर ने किस तरह के गीत गाए और उनमें कौन से बेहतर हैं? तो उन्होंने चित्रपट संगीत, शास्त्रीय संगीत दोनों ही गाए, लेकिन बेहतर गाने उनके चित्रपट संगीत के ही रहे हैं। लता ने चित्रपट संगीत के करुण तथा श्रृंगार रस के गाने गाए। लेखक के अनुसार लता ने करुण रस के गाने उतने अच्छे नहीं गाए जितने मधुर कर देने वाले श्रृंगार रस के। लेखक के अनुसार लता ने मधुर श्रृंगार के मृद लय या द्रुत लय के गाने अधिक मोहकता से गाए हैं। वास्तव में लता का गायन चित्रपट संगीत के निर्देशकों पर निर्भर रहता था। तो कहने का मतलब है उन्होंने चित्रपट संगीत में करुण रस और श्रृंगार रस सभी गाए हैं, लेकिन लेखक का मत है कि उन्होंने श्रृंगार लय के गाने बहुत ही अच्छे से गाए हैं। उनसे जैसा गाने के लिए निर्देशक ही भाई निर्देशक उनसे जैसा बोलेंगे वो वैसा गाएँगे, तो उनसे निर्देशक जैसा बोले उन्होंने वैसे ही, मतलब पूरी तरीके से उनका गान जो है वो निर्देशकों पर डिपेंड रहता था। उनसे जैसा गाने के लिए कहा जाता उन्हें वैसा ही गाना पड़ता। अतः यदि लता ने ऊंची पट्टी पर चिल्लाकर गाने गाए तो उसमें संगीत निर्देशकों की ही कमी है। लता जी ने राजस्थानी, पंजाबी, बांग्ला, मराठी लोकगीतों में भी ही गाया है। वे शास्त्रीय संगीत से अच्छी तरह परिचित है, फिर भी वह सुगम संगीत में गाती हैं। उनके गान में जो गानपन है वह अन्य किसी गायिका में नहीं मिलता।
अतः लेखक के मत के विपरीत मुझे लता के करुण रस के गाने भी अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पर लता ने हर तरह के गाना गाया, लेकिन उनके श्रृंगार रस के गाने ज्यादा अच्छे हैं क्योंकि उन्होंने सभी भाषा में भी गाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, लता की लोकप्रियता का मुख्य रहस्य क्या है? आखिर वो इतना फेमस हुई, ये किस कारण से था? इसके अगर पीछे कोई रहस्य छिपा हुआ है तो वो क्या हो सकता है? तो देखिए, लता का जो गानपन था, उनका जो गायन था, उनकी आवाज की मधुरता थी। वो इतनी बढ़िया तरीके से लय तयाल को पकड़ती थी, दो शब्दों के बीच के गैप को उन्होंने आलाप से भरा, तो मतलब उनका लय सुर ताल पे बहुत ही अच्छी पकड़ थी, सुरीलापन था, निर्मलता थी उसके अंदर, तो इसीलिए वो ज़्यादा फेमस हुई। तो यहाँ पर क्या है, लता की लोकप्रियता के पीछे उनके गाने के कई तरह की विशेषताओं का पाया जाना है। मतलब एक ही उसमें उन्होंने गाया, बदला बदलता, जैसे हमने बताया कि वो अलग अलग भाषाओं का भी गाया, अलग अलग संस्कृतियों का भी वो गा रही थी, तो उनमें वेरिएशन था गाने के अंदर। किंतु उनकी लोकप्रियता का मुख्य रहस्य या मर्म है गानपन, यानी गाने में का ऐसा अंदाज जो आम आदमी को भी भाव विभोर कर दे। उनके गाने की एक और महत्वपूर्ण विशेषता है उनके स्वरों की निर्मलता तथा स्वरों की कोमलता और मधुरता, यानी कि उनके गाने में स्वरों में एक मिठास है, वो जो है लोगों को पूरा पागल बना देती है। ऐसा लगता है कि लता का जीवन ही, ही जीवन की ओर देखने का जो दृष्टिकोण है वही उनके गायन की निर्मलता में झलकता है। यानी कि उनके जी, हम कहते हैं ना, हम जैसा जीवन जी रहे हैं वो हमारे बोलने में करने में झलकता है, तो वही चीज़ उनके गानों में झलकता था। उनके जीवन के अंदर जितनी शुद्धता थी वो सभी उनके गानों में परिलक्षित होती थी। लता के गाने की एक और विशेषता है उनका नादपन, नाद में उच्चारण। उनके गीत के किन्हीं दो शब्दों का अंतर स्वरों के आलाप द्वारा बड़ी सुंदर रीति से भर, भरा रहता था और ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों शब्द विलीन होते होते एक दूसरे में मिल जाते हैं। यह बात सभी गायकों द्वारा अपनी गायकी में पैदा करना अत्यधिक कठिन है, परंतु लता के साथ यह बात अत्यंत सहज और स्वाभाविक थी। तो यहाँ कहने का माध्यम यह है कि उनके जो बीच, मध्य के बीच जो गैप शब्दों के होता है वो अपने आलाप से भर देती थी। तो ये सबके लिए करना नॉर्मल नहीं है, लेकिन उन्होंने इस चीज को बड़ी सुगमता और सरलता से किया, यही उनकी खासियत थी और यही प्रसिद्धि का कारण भी बनी। प्रश्न संख्या चार है, आप शास्त्रीय संगीत पसंद करते हैं या चित्रपट संगीत, अपने विचार लिखिए। अब यहाँ पर आपको अपने पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना है। अभी तो तुम चैप्टर से पूछ रहे थे, लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि आपको कौन सा संगीत पसंद है, तो यहाँ पे व्यूज भी आपके ही होंगे। तो जो भी आपको पसंद है उसको आपको तर्क के साथ उत्तर देना है कि आपको अगर शास्त्रीय संगीत पसंद है तो क्यों पसंद है, उसमें क्या अच्छाइयां हैं, ये सारी चीजें। अगर आपको चित्रपट अर्थात फिल्मी संगीत पसंद है तो आपको उसका तर्क देते हुए लिखना है। लिखने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ, तो उसमें आप अपने व्यूज सेट कर सकते हैं।
संगीत हमारे जीवन को बहुत गहराई से प्रभावित करता है। संगीत में मानव मन को शांति और सुकून पहुंचाने की क्षमता है। इससे आनंद की सुखद अनुभूति होती है। यह हमें स्वर्गिक सुख का आनंद प्रदान करता है, यानी कि हमें ऐसा सुख देता है कि जो हमें कहीं नहीं मिलता। अगर आप बहुत ज़्यादा दुखित होंगे और शांत संगीत सुनिए तो देखिए आपके मन को शांति मिलेगी। बहुत खुश होते हो तो आप हाई स्पेस वाला म्यूजिक सुनना पसंद करते हो। तो मतलब हम जिस भी फीलिंग को महसूस कर रहे हैं, हम अगर वैसा संगीत सुनते हैं तो हमें आनंद आता है। जीवन में निराशा को दूर करता है तथा उसे उमंग से भर देता है ऐसा गीत। दोनों संगीत अपनी अपनी विशेषताओं के कारण कला के क्षेत्र में अपना महत्व रखते हैं, परंतु मैं चित्रपट संगीत अधिक पसंद करता हूँ। तो कहने का यहाँ पर है, शास्त्रीय संगीत हो या चित्रपट संगीत हो, आप देखेंगे इन दोनों का ही अपना अलग-अलग महत्व है। ठीक है, शास्त्रीय संगीत हमारा पारंपरिक संगीत है, वो हमारी परंपरा को जिंदा रखे हुए। चित्रपट संगीत हमारे एंटरटेनमेंट के लिए है, जहाँ हमें सुनना, फीलिंग करना, ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं। लेकिन यहाँ पर अगर बोला जाए आपको कौन सा पसंद है, तो हम यहाँ बोल रहे हैं कि हमें चित्रपट अर्थात फिल्मी संगीत ज़्यादा पसंद है। इसका कारण यह है कि शास्त्रीय संगीत शास्त्र शुद्ध और नीरस सा लगता है, क्योंकि वो बहुत ही बंधनों में होता है। हमको थोड़ी देर तो ठीक लगेगा, उसके बाद हमें, क्योंकि हमें ज़्यादा अगर ज्ञान नहीं है तो हम फिर एंजॉय नहीं कर सकते उसमें। इसमें अधिक मधुरता नहीं होती और यह संगीत की व्यवस्थित जानकारी के बिना समझ के परे होता है, जबकि दूसरी ओर चित्रपट संगीत अधिक सुरीला और भावपूर्ण होता है। अतः यह कर्णप्रिय लगता है और इसका आनंद उठाने के लिए किसी व्यवस्थित जानकारी की आवश्यकता भी नहीं होती। तो शास्त्रीय संगीत के लिए जब तक हमें अच्छी तरीके से उसकी नॉलेज नहीं हो, हमें समझ में भी नहीं आएगा और हम इंटरेस्ट भी नहीं ले पाएंगे। लेकिन चित्रपट संगीत के लिए ऐसा कुछ नहीं है। हमें संगीत की नॉलेज हो या ना हो, बस हमारे कानों को अगर अच्छा लग रहा है तो हम इंजॉय कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर हमारा ये पूरा चैप्टर हमने फटाफट क्लियर अप किया, क्वेश्चन आंसर आपको बता दिए। तो जब भी टेस्ट या एग्जाम हो इसको रिवाइज करिए, मगर ध्यान रखिएगा इसके पहले जो हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन कराया है और एनसीईआरटी सोल्यूशन कराया है उसे आप ज़रूर देखिएगा। वो अगर आप पहली बार चैप्टर पढ़ रहे हो तो आप वहीं से पढ़ना स्टार्ट करिए, ये रिविजन के पर्पज से आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो अब ये जो हमने आ, हमारा ये जो one shot revision या कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हम आपको जो करा रहे हैं, ये आपके लिए सिर्फ हिंदी में ही अवेलेबल नहीं है, आपके सभी सब्जेक्ट्स में है। तो इन तक आप पहुंचोगे कैसे? मान लीजिए आपको हिंदी का ही कोई चैप्टर देखना है, समझना है, सिर्फ वन शॉट ही नहीं, आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन भी देखना है, तो ये सब चीज़ें आप कहाँ देखोगे, कैसे समझोगे? तो इस तक पहुँचने के लिए आपको सिंपल क्रोम पे आप जो है जाकर magnet brains टाइप करेंगे तो आपको हम आप हमारे चैनल तक पहुंच जाएंगे। जब वहां पर आप पहुंचेंगे तो आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें सीबीएसई इंग्लिश मीडियम लिखा होगा।
तो आप इसे क्लिक करोगे, आपके सामने यहाँ पे देखिए सभी क्लासेस दी हुई हैं। तो यहाँ पर आप क्लास 11th जो है उसे क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने क्लिक किया, क्लिक करते ही क्या होगा, आपके सामने इस तरीके से class 11th की पूरी प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी हिंदी की। ठीक है, हिंदी में आपने देखा, हिंदी को आप क्लिक करोगे, जैसे आपने 11th click किया, सारे सारे टीचर्स आ गए। आप उसमें हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से हिंदी का पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, आप देख रहे हैं यहाँ पे चैप्टर वन टू थ्री, तो जो भी चैप्टर आपको पढ़ना है उसे आप क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आपके सामने उसमें ऑप्शन आ जाएगा detail explanation, NCERT solution, one shot, MCQs, आपका सब कुछ, इवन टेस्ट पेपर भी। तो जो भी आपको पढ़ना है उसे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका वीडियो इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। आपको वीडियो देखना है, जो कुछ भी देखना समझना है आप फटाफट समझ लीजिए, और आपका टेस्ट हो, रिवीजन हो, किसी भी चैप्टर को समझना हो, सभी कुछ आपके लिए बहुत ही ईजी रहेगा। तो यहाँ पर हमारा सिर्फ ये प्रयास रहता है कि आपकी पढ़ाई में किसी तरह की बाधा उत्पन्न नहीं हो, इसलिए आप भी हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.